Everyone, welcome to back my channel. और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास टेन के model set 1 का बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन। ठीक है, जैसे कि model set 1 में अगर देखा जाए तो question no 6 में ये क्वेश्चन आपको दिया है कि छाया को छूने से कवि का क्या आशय है। अरे छाया को छूने से कवि को क्या आशय है, वह छाया को छूने से क्यों मना करता है, छाया को छूने से क्यों मना करता है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि छाया को छूने से, जो छाया है उसको छूने से कवि का क्या आशय है, मतलब उसमें कवि क्या भाव स्पष्ट करना चाहता है। और दूसरी बात यह है कि वह छाया को छूने से मना भी क्यों करता है भैया, इस चीज़ को भी जानना है। तो चलिए इसको जानने की कोशिश करते हैं, बहुत ही सरल भाषा में, बहुत ही आसान शब्दों में। ठीक है, तो चलिए एकदम इस वीडियो को देखते देखते आपको ये क्वेश्चन याद हो जाएगा। छाया को छूने से कवि का आशय है, छाया को छूने से कवि का आशय है कि बीते हुए सुख सुखद पलों से है, जो आपके सुख के पल हैं, जो आपके सुख के पल हैं। पल का मतलब भैया समय हो गया, समय। तो आपके जो बीते हुए सुख के जो पल थे, जो समय थे, उससे आशय है। या I hope आपको इसका जवाब मिल गया। कहता है कभी बीते हुए सुखों को, बीते हुए सुखों को याद करने के लिए मना करता है। क्या मना करता है कि भैया जो बीत गया है ना उसको छोड़ दीजिए ना, उसे क्यों याद करते हो मन में तकलीफ करने के लिए। तो यहाँ पे दो सवाल पूछा गया है। पहला सवाल ये है कि भैया कवि जो है सो छाया को छूने से क्या आशय है। तो छाया को छूने का मतलब ये हुआ कि आप, आपका जो भी सुख बीत गया है, जो चीज़ बीत गया है, सुख, सुख का जो पल जो बीत चुका है, जो अभी नहीं है, उसे याद ना ही करें तो बेटर है। पहला बात ये। और दूसरा जवाब क्या है कि भैया छाया को छूने से क्यों मना कर रहा है, तो मना इसलिए कर रहा है भैया क्योंकि कभी बीते हुए सुखों को याद करने से के लिए मना करता है। ठीक है, बीते हुए जो आपके जो है ना बीते हुए सुख है उसको मना करता है कि जो बीत गया उस सुख को मत याद करो तो आपको कष्ट ही मिलेगा, क्योंकि आपको लगेगा कि यार पहले हम कितना रईस जैसा रहते थे, कितना लग्जरियस मैन थे, यार कहाँ से कहाँ आ गए, तो आपको कष्ट ही कष्ट होगा याद करने से। कहता है इससे हमारे मन दुख दो गुना हो जाता है, मतलब जितना दुख पहला है ना उसको दो से गुना कर दिए। मतलब अगर आपका मन दो गुना, मन तीन गुना पहले था, इसको दो से गुना करिए, मतलब छः गुना हो जाएगा। ठीक है, कहने का मतलब ये मन दो गुना हो, दुख दो गुना हो जाता है, इसलिए हमें अतीत को भूलकर वर्तमान में जीना चाहिए। ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को हम क्यों करें लंबा, अगर यह वीडियो पसंद आए तो अधिक से अधिक अपने दोस्तों के पास शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो को देख के याद कर ले। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन, तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं।